हे गाइस, कैसे हो सारे? यकीन करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ इस टाइप के फ़ोटो को जो है कुछ इस टाइप में एडिट करना सिखाऊंगा, बिल्कुल इजी स्टेप्स में। एंड गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छे तरीके से ब्लर करना भी सिखाऊंगा। सो आप सब इस वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। एंड उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके एंड बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिएगा। सो गाइज़, आपको जिस भी पिक्चर को एडिट करनी है सबसे पहले उसे आपको लाइटरूम एप्लीकेशन में शेयर कर लेनी है। सो जस्ट गाइज़, मैं यहाँ से अपने पिक्चर को लाइटरूम में शेयर कर लेता हूँ। एंड जस्ट मैं यहाँ से अपने लाइटरूम एप्लीकेशन को ओपन कर लूँगा। एंड यहाँ से ऑल फोटोज़ में हमारा पिक्चर आ चुका है। सो जस्ट मैं यहाँ से अपने फ़ोटो को ओपन कर लूँगा। एंड गाइज, लाइटरूम में ओपन कर लेने के बाद सबसे पहले इसका आपको लाइट एडजस्टमेंट करनी होगी। सो आप सब वीडियो को कंटिन्यू जरूर से वॉच कीजिएगा, नहीं तो आप कुछ इस तरह के एडिटिंग नहीं कर सकते हैं। सो सबसे पहले इसका आपको लाइट एडजस्टमेंट करनी होगी। सो जस्ट आपको यहाँ से लाइट वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से गाइज जस्ट आपको यहाँ से टेन परसेंट कॉन्ट्रास्ट को ऐड करनी है। एंड जो हाईलाइट है आप सब इसे पिक्चर के हिसाब से इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर लीजिएगा। फिलहाल मैं यहाँ से टेन के राउंड हाईलाइट्स को डिक्रीज़ कर लूँगा। एंड शैडो भी आप सब पिक्चर के हिसाब से इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कीजिएगा। आपके पिक्चर में जितना ज़्यादा शैडो होंगे उतना ही आप सब यहाँ से इंक्रीज़ कीजिएगा। फिलहाल मैं इसे फोर्टी के राउंड इंक्रीज़ कर लेता हूँ शैडो को। एंड ब्लैक को आपको टेन परसेंट डाउन करनी है ताकि जो भी आपका जो है यहाँ से पिक्चर में ब्लैक है वो थोड़ा और डार्क हो सके। एंड इतना करने के बाद गाइज आपको यहाँ से मिक्स टूल में चले जाना है। एंड मिक्स टूल में जाने के बाद सबसे पहले गाइज आपको यहाँ से फेस का कलर सेलेक्ट करनी है जो ऑरेंज कलर होता है। सो जस्ट मैं यहाँ से सेकंड में ऑरेंज कलर दिखेगा, आपको ऑरेंज कलर को सिलेक्ट करनी है। एंड सैचुरेशन आपको टेन परसेंट डाउन करनी है। एंड जितना भी आपको फेस वाइट चाहिए उसके हिसाब से आप सब लुमिनेंस को इंक्रीज़ कर लीजिएगा। फिलहाल मैं लुमिनेंस को लगभग टेन के राउंड ही इंक्रीज़ करूँगा। एंड अभी आप सब देख सकते हैं जो पिक्चर में हमारा जो है यहाँ से रेड कलर का गमछा है, जस्ट मैं रेड कलर का जो है सैचुरेशन थोड़ा इंक्रीज़ कर लेता हूँ। जो हमारा गमछा फीका फीका लग रहा था उसमें यहाँ से कलर आ चुका है। एंड उसके बाद गाइज इतना करने के बाद आपको जो है बैकग्राउंड का कोई भी एक कलर आपको कलर टोन में एडिट करनी है। सो सबसे पहले आपको येलो कलर को सिलेक्ट करनी है। एंड इसका ह्यू इसका ह्यू आपको प्लस हंड्रेड कर लेनी है। एंड सैचुरेशन आपको जितना चाहिए अपने हिसाब से रख सकते हैं। फिलहाल मैं फिफ्टी परसेंट सैचुरेशन को भी इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड ग्रीन कलर को सिलेक्ट करनी है। एंड ग्रीन कलर को सिलेक्ट करने के बाद इसका सैचुरेशन आप लोग प्लस हंड्रेड कर लीजिएगा। एंड अभी आप सब देख सकते हैं हमारा पिक्चर कुछ इस टाइप का हो चुका है। एंड इतना करने के बाद गाइज अभी आप सब देख सकते हो हमारे कपड़ों पे थोड़ा थोड़ा ब्लू कलर आ रहे हैं। तो जस्ट मैं यहाँ से ब्लू कलर को सिलेक्ट करके एंड सैचुरेशन को लगभग मैं थर्टी परसेंट डाउन कर लूँगा। एंड यहाँ से हमारा ब्लू कलर भी पूरी तरीके से गायब हो चुका है। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज और भी आपका बैकग्राउंड में कलर वगैरह है आप सब उसका सैचुरेशन या ह्यू वगैरह आप चेंज कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसका ह्यू जो है माइनस फोर्टी रख लूँगा, जो एक्वा कलर है इसका ह्यू मैं माइनस फोर्टी रख लूँगा। एंड इतना करने के बाद जस्ट मैं ऊपर से डन कर दूँगा। एंड डन करने के बाद गाइज मैं यहाँ से इफेक्ट वाले बटन पे क्लिक कर दूँगा। एंड यहाँ से मैं टेक्सचर को टेन परसेंट एंड क्लैरिटी को भी लगभग यहाँ से पंद्रह परसेंट इंक्रीज़ कर दूँगा। एंड डिटेल्स वाले बटन में आने के बाद गाइज मैं यहाँ से शार्पिंग को लगभग थर्टी परसेंट इंक्रीज़ करूँगा एंड डिटेल्स को पूरा। एंड नॉइज डिटेक्शन को यहाँ से ट्वेंटी परसेंट एंड डिटेल्स को पूरा। एंड कलर नॉइज डिटेक्शन को यहाँ से thirty percent and details and smoothness को मैं पूरा इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड गाइज अभी आप सब देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर हमारा पिक्चर यहाँ से पूरी तरीके से रिटच हो चुका है। एंड उसके बाद गाइज मैं यहाँ से इसका बैकग्राउंड को ब्लर करना सिखाऊंगा। सो, सबसे पहले गाइज मैं यहाँ से अपने पिक्चर को सेव कर लेता हूँ गैलरी में। एंड अभी आप सब देख सकते हैं हमारा पिक्चर यहाँ से गैलरी में सेव हो रहा है। एंड गाइज सेव होने के बाद आपको एक और एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है आफ्टर फोकस प्रो। सो आप सब वो वाले एप्लीकेशन को गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं या क्रोम ब्राउज़र से आप सब वो वाले एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। फिलहाल जैसे मेरा यहाँ से ये वाला पिक्चर सेव होता है, जैसे मैं यहाँ से आफ्टर फोकस प्रो एप्लीकेशन को ओपन कर लूँगा। एंड गाइज आप सब अभी देख सकते हैं हमारा पिक्चर यहाँ से गैलरी में सेव हो चुका है। जस्ट मैं यहाँ से ओके कर दूँगा। एंड उसके बाद गाइज जस्ट मैं यहाँ से आफ्टर फोकस प्रो एप्लीकेशन को जो है ओपन कर लूँगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप सब इसे जो है गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं। एंड ओपन कर लेने के बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से नीचे में बहुत सारा ऑप्शन दिखेगा। जस्ट आपको यहाँ से एल्बम वाले आपको बटन पे क्लिक करनी है। एंड एल्बम वाले बटन पे क्लिक करने के बाद गाइज जो भी आप पिक्चर जो है लाइटरूम से सेव किए थे जस्ट उसे आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। एंड यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का आएगा। सो जस्ट आपको यहाँ से कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड कुछ इस टाइप का आएगा तो ऊपर में आपको यहाँ से कैंसिल का बटन दिखेगा, आपको यहाँ से कैंसिल कर लेनी है। एंड इतना करने के बाद गाइज आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा। सो गाइज सबसे पहले आपको यहाँ से फर्स्ट वाले जो है यहाँ से बटन ऑलरेडी सेलेक्ट रहेगा। सो जस्ट इसे आपको सेलेक्ट कर लेनी है। एंड उसके बाद गाइज इसे जस्ट आपको यहाँ से बॉडी पे कुछ इस टाइप से अप्लाई करनी है। एंड अभी आप सब देख सकते हैं हमारा कुछ इस टाइप का रेड हो चुका है पूरा पिक्चर। एंड उसके बाद गाइज ऊपर से आपको थर्ड नंबर पे ये वाला आपको बटन दिखेगा, जस्ट इस पे आपको क्लिक करनी है। एंड इससे गाइज आपको बैकग्राउंड पे कुछ इस टाइप से अप्लाई करनी है। एंड अभी आप सब देख सकते हैं हमारा यहाँ से केवल यहाँ से मॉडल जो है पूरा तरीके से सिलेक्ट हो चुका है। अगर कहीं कहीं छूट जाता है तो फिर से आपको यहाँ से फर्स्ट वाले बटन पे क्लिक करके एंड पिक्चर को जूम करके कुछ इस टाइप से सिलेक्ट कर लेनी है। सो गाइज मैं यहाँ से अपना अच्छे तरीके से कर ले रहा हूँ, आप सब भी थोड़ा अच्छे तरीके से एंड थोड़ा टाइम देके कर लीजिएगा।
एंड इतना कर लेने के बाद गाइज अगर आप सब यहाँ से एक्स्ट्रा पार्ट को यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं सो उसे इरेज करने के लिए गाइज आपको यहाँ से नीचे में इरेजर वाला बटन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करनी है एंड कुछ इस टाइप से आप सब यहाँ से इरेज कर सकते हैं जो भी आपका एक्स्ट्रा पार्ट जो है यहाँ से सिलेक्ट हुआ होगा। एंड फिर से मैं यहाँ से बैकग्राउंड वाला जो है ऊपर में आपको यहाँ से मॉडल सेलेक्ट करने के लिए आता है एंड थर्ड नंबर पे बैकग्राउंड सेलेक्ट करने के लिए। सो जस्ट मैं यहाँ से बैकग्राउंड सेलेक्ट करने वाला जो है ऑप्शंस को सिलेक्ट करके एंड यहाँ से जो हमारा एक्स्ट्रा बैकग्राउंड यहाँ से सिलेक्ट हो चुका है उसे मैं यहाँ से कैंसिल कर लेता हूँ। एंड थोड़ा आप सब टाइम दे के अच्छे से कीजिएगा, जितना आप सब यहाँ से टाइम दीजिएगा उतना अच्छा से आपका जो है फ़ोटो यहाँ से ब्लर होगा। सो मैं कुछ इस टाइप से कर लिया हूँ गाइज़, आपको भी कुछ इस टाइप से करनी है। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज़ आपको यहाँ से जो है सेकंड जो है हमारा पैर है यहाँ पे भी थोड़ा बहुत हमारा छूट गया है, इसे भी मैं यहाँ से अच्छे तरीके से सिलेक्ट कर लूँगा। आप यहाँ से जितना अच्छे तरीके से टाइम दे के यहाँ से सिलेक्ट कीजिएगा उतना आपका जो है पिक्चर जो है अच्छा एडिटिंग होगा। सो अभी आप सब देख सकते हैं हमारा पिक्चर यहाँ से पूरी तरीके से जो है सेलेक्ट हो चुका है। एंड थोड़ा बहुत हेयर में रह जाता है तो आप सब इसे जो है जूम आउट करके एंड ऊपर में जो है फर्स्ट वाला आप सब ऑप्शंस को सिलेक्ट करके एंड अच्छे से जो है यहाँ से पूरे मॉडल को सिलेक्ट कर लीजिएगा। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज ऊपर में आपको नेक्स्ट का बटन दिखेगा, जस्ट आपको यहाँ से नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करनी है एंड आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। सो नीचे में आपको यहाँ से बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। सबसे पहले गाइज आपको यहाँ से ब्लर का ऑप्शन मिलता है। सो जस्ट आपको ब्लर वाले बटन पे क्लिक करनी है एंड यहाँ से ब्लर आपको जितना चाहिए आप सब अपने हिसाब से रख लीजिएगा। फिलहाल मैं पूरा ब्लर को पूरा हंड्रेड कर लूँगा। एंड उसके बाद गाइज नीचे में आपको थर्ड वाला जो है बटन दिखेगा फेडिंग बैकग्राउंड का, जस्ट आपको इस पर क्लिक करनी है एंड यहाँ से आपको नेचुरल का बटन दिखेगा, जस्ट आपको इस पर क्लिक कर लेनी है। एंड जैसे ही आप सब यहाँ से नेचुरल पे सिलेक्ट कीजिएगा, अभी आप सब देख सकते हैं नीचे वाला हमारा पार्ट जो है थोड़ा थोड़ा यहाँ से बैक बैकग्राउंड ब्लर जो है नहीं हुआ है, जिससे हमारा पिक्चर पूरी तरीके से रियलिस्टिक लग रहा है। सो अभी आप सब ऊपर से यहाँ से देख सकते हैं बिफोर बिफोर एंड आफ्टर हमारा पिक्चर यहाँ से बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लर हो चुका है। एंड उसके बाद गाइज इसमें अगर आप सब बोकेन इफेक्ट वगैरह ऐड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ से नीचे में अपर्चर का बटन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करनी है एंड साइड में आपको बोकेन वाले बटन पे क्लिक करनी है एंड यहाँ से जितना भी आप सब बोकेन यहाँ से रखना चाहते हैं आप सब पिक्चर में रख सकते हैं। बोकेन है यानी कि जो हमारा यहाँ से छोटा छोटा जो लाइट आता है उसे ही यहाँ से बोकेन कहते हैं। जैसे आप सब देख सकते हैं हमारा यहाँ से जहाँ से लाइट आ रहा था वहाँ यहाँ से छोटा छोटा जो है लाइट बन के आ रहा है।
सो कुछ इस टाइप से आप सब बोकन वगैरह ऐड कर सकते हैं। मैं कुछ इतना ऐड कर लूँगा। एंड गाइज इतना कर लेने के बाद गाइज आपको यहाँ से पिक्चर को सेव करनी है। सो आपको सेव करने के लिए ऊपर में आपको सेव का बटन दिखेगा, जस्ट आपको सेव वाले बटन पे क्लिक करनी है एंड जस्ट यहाँ से आपको यस करनी है। एंड उसके बाद अभी आप सब देख सकते हैं गाइज हमारा पिक्चर यहाँ से गैलरी में सेव हो चुका है। सो गाइज कुछ इस टाइप से करके आप सब अपने पिक्चर को बहुत ही अच्छे तरीके से एडिट कर सकते हैं। एंड गाइज आप सब यहाँ से देख सकते हैं हमारा पिक्चर में यहाँ से ऑलरेडी यहाँ से मैं फेस स्मूथ करके रखा था। तो अगर आपको मैं फेस स्मूथ करना सिखाने लगूंगा तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी। सो आप सब फेस स्मूथ के लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से वो वाले वीडियो देख के फेस स्मूथ करना सीख सकते हैं। सो गाइज़ आज के इस वीडियो में बस इतना ही। सो यकीन करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो आप वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।